नमस्कार, मैं हूं Amit Katoch. Welcome to hpamiteducation. Himachal Pradesh public service commission द्वारा पुलिस कांस्टेबल का जो एग्ज़ाम अपकमिंग होना है उसका पूरा सिलेबस मेंशन कर दिया है। पहले भी आपको हिंट दिया गया था कि कितने क्वेश्चन आएंगे, तो वो 90 क्वेश्चन थे, बट अब पूरा ही पार्ट वाइज भी आपको पूरा सिलेबस मेंशन करवा दिया है। तो पूरी डिटेल आप यहाँ पे देखेंगे। पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा ये कल की अपडेट है, 18/11/2024 को पूरा अपडेट किया गया है। यहाँ पर जो पांच सेक्शन है वो सारी मेंशन करी गई हैं। जो पहले डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम होता था, जो पुलिस का जो डिपार्टमेंट है वो ही पहले एग्ज़ाम कंडक्ट करवाता था, बट इस बार जो नया चेंज है कि पब्लिक सर्विस कमीशन जो ये एग्ज़ाम करवाएगा और जो आपको एग्ज़ाम है वो काफ़ी अच्छे लेवल का देखने को मिलेगा। पांच सेक्शन है, जिसमें फर्स्ट सेक्शन है इंग्लिश का। पहले भी इंग्लिश का सेक्शन था और अभी भी इंग्लिश का सेक्शन है, और दूसरा सेक्शन है हिंदी का। अब कैटेगरी वाइज मेंशन कर दिया है कि दोनों में से 20-20 जो है क्वेश्चन यहाँ पर आएंगे, कौन कौन से टॉपिक इंक्लूड रहेंगे तो वो भी मेंशन किए गए हैं। आप इंग्लिश का देखें तो इंग्लिश में यहाँ पर टेंसेज इंक्लूड हैं, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट स्पीच इंक्लूड है, चेंज ऑफ वॉइस इंक्लूड है, करेक्शन ऑफ सेंटेंसेस ये टॉपिक इंक्लूड है, आर्टिकल का टॉपिक इंक्लूड है, साथ में पार्ट ऑफ स्पीच के जो टॉपिक बचते हैं मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट ये सारे टॉपिक इसमें इंक्लूड हैं। तो इन्हीं टॉपिक में से आपको जो है वो 20 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। साथ में जो हिंदी का यहाँ पर मेंशन किया गया है, ऊपर भी मेंशन किया गया है कि जो स्टैंडर्ड रहेगा वो मैट्रिक का स्टैंडर्ड रहेगा, मीन्स कि जो मैट्रिक बेस के ऊपर आपको ये सारे जो है वो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। और व्यंजन जो बेसिक टॉपिक रहता है, पर्यायवाची शब्द, विलोमार्थी शब्द, एकार्थी शब्द, अनार्थी शब्द, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, अवयव, मुहावरे, लोकोक्तियाँ, ये सारे ही टॉपिक इसमें इंक्लूड रहेंगे। तो आप कंपैरिजन भी कर सकते हैं हिंदी और इंग्लिश का कि दोनों का ग्रामर सिमिलर चलता है, तो कौन कौन से टॉपिक यहाँ पे इंक्लूड किए गए हैं और कौन से टॉपिक इंक्लूड नहीं है। तो जो टॉपिक इंक्लूड किए गए हैं तो वो आपने अच्छे से करने हैं। इसके बाद जो थर्ड सेक्शन है वो है मैथ का। मैथ भी मैट्रिक स्टैंडर्ड का रहेगा, 20 क्वेश्चन इसमें पूछे जाएंगे। मेन मेन टॉपिक मैथ के इंक्लूड हैं, जैसे रैशनल नंबर। रैशनल नंबर क्या होते हैं, तो रैशनल, इरेशनल ये कंसेप्ट चलते हैं, रियल नंबर का ये पार्ट है। साथ में फ्रैक्शन और डेसिमल, तो फ्रैक्शन और डेसिमल फ्रैक्शन दोनों ही कंसेप्ट मिलते जुलते कंसेप्ट हैं। मेंसुरेशन, ये जो मेंसुरेशन का टॉपिक है सबसे बड़ा टॉपिक है। यहाँ से आपकी टू डी और थ्री डी की फिगर्स बनती हैं, मीन्स कि यहाँ पर आपको जो एरिया के क्वेश्चन वो देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ जो टोटल सरफेस एरिया के क्वेश्चन होते हैं, थ्री डी के कर्व सरफेस एरिया के क्वेश्चन होते हैं, वो सारे ही यहाँ से क्वेश्चन बनेंगे। इसमें हमें स्क्वायर मिल जाता है कि स्क्वायर के क्वेश्चन इंक्लूड होंगे, रेक्टेंगल क्वेश्चन इंक्लूड होगी, ट्रायंगल इंक्लूड होगी, साथ में सर्कल इंक्लूड होगा, साथ में जो थ्री डी की फिगर्स बनती हैं वो सारी इसमें इंक्लूड होंगी। तो मोस्ट मोस्ट जो है टॉपिक ये इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट प्रॉफिट और लॉस, लाभ और हानि क्या होती है वो आप सभी जानते हैं। टाइम एंड डिस्टेंस का टॉपिक इंपॉर्टेंट टॉपिक, ट्रायंगल का टॉपिक, स्टैटिस्टिक ये भी इंपॉर्टेंट है। इसमें भी आपको मीन, मीडियन, मोड ये सारे कंसेप्ट देखने को मिलते हैं। साथ साथ प्रोबेबिलिटी, प्रोबेबिलिटी में आप अनुमान लगाएंगे कि इसमें जैसे कॉइन के क्वेश्चन पूछ सकते हैं, डाइस के क्वेश्चन पूछ सकते हैं, साथ में आजकल जो गेंद वाले क्वेश्चन होते हैं, थैलों वाले क्वेश्चन होते हैं, तो वो इसमें पूछे जाते हैं। तो ये तीन सेक्शन है जहां पर जो सिलेबस डिवाइड किया गया है। और जो फोर्थ सेक्शन रीजनिंग का सेक्शन, मैथमेटिक्स और रीजनिंग मैं टीच करता हूँ। हमारा फर्स्ट बैच भी शुरू होने वाला है, हम आपको पूरी इन्फॉर्मेशन उसकी आगे देते हैं। पहले आप पूरा सिलेबस नोट डाउन कर लें। जो रीजनिंग है, रीजनिंग में आप देखें तो कौन से टॉपिक इंक्लूड हैं, तो सारे ही एक तरह की नॉन वर्बल रीजनिंग इंक्लूड है और सिंपल रीजनिंग इंक्लूड है। अगर आपका मैथमेटिक्स, रीजनिंग पार्ट और बोथ लैंग्वेज, ये पार्ट, चार पार्ट आपके स्ट्रॉन्ग होंगे तो आप आराम से जो ये एग्जाम निकाल सकते हैं। जो पांचवा पार्ट है ये थोड़ा सा कॉन्ट्राडिक्ट रहता है क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन कहीं से भी पूछे जा सकते हैं। जैसे आ, कुछ टॉपिक आपको डायरेक्ट लर्न करने वाले होते हैं, आप बुक से भी कर सकते हैं, कहीं से भी कर सकते हैं, ये सारे टॉपिक आपको मिल जाएंगे। बट ये सारा ही जो 20 नंबर का जो ये पांचवा है, पांचवा जो पार्ट है, ये भी इम्पोर्टेंट है। पहले आप रीजनिंग देखें। रीजनिंग में जो विजुअल मेमोरी उसका टॉपिक रहेगा, clock and calendar, clock and calendar का टॉपिक रहेगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं। नंबर सीरीज, नंबर सीरीज यहाँ पे लिखा है तो इसके साथ लेटर सीरीज, मिक्स सीरीज, वो सारे कंसेप्ट जो इंक्लूड होते हैं। तो ऐसा नहीं है कि आपने सिर्फ नंबर सीरीज ही पढ़नी है, आगे वैसे मेंशन भी किए गए हैं। नंबर रैंकिंग ये टॉपिक ही मिलता जुलता टॉपिक है। अर्थमेटिकल रीजनिंग, इसमें जो मैथमेटिकल के सिंबल्स होते हैं उनसे रिलेटेड जो क्वेश्चंस बनते हैं। Alphabet series, cube and dice, non verbal series, analogies के क्वेश्चन एंड ब्लड रिलेशन, तो ये टॉपिक यहाँ पर मेंशन किए गए हैं। सारे ही टॉपिक इंपॉर्टेंट हैं और आराम से ये टॉपिक हो जाते हैं। नेक्स्ट जो जनरल अवेयरनेस का सेक्शन है ये मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट सेक्शन है। इसमें नेशनल इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस, ज़्यादातर जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो एग्जाम में पूछ जाती हैं। जैसे आ, हम यूएनओ की बात करें तो सबसे बड़ी जो ऑर्गेनाइजेशन है पूरे वर्ल्ड की, उसके अंदर और भी बहुत सी ऑर्गेनाइजेशन हमें देखने को मिलती हैं। सिमिलर हम नेशनल की बात करें तो नेशनल लेवल पे भी बहुत सी ऑर्गेनाइजेशन हैं जहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं और यहाँ से आप हंड्रेड परसेंट लेके चलें कि यहाँ से आपको एक या दो क्वेश्चन देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। नेक्स्ट बुक एंड ऑथर्स, आप जो भी इंपॉर्टेंट बुक्स हैं आप डेढ़ सौ दो सौ जो बुक्स एंड ऑथर्स उनके नाम आप याद कर लेंगे, बुक्स के नेम और ऑथर नेम। तो मेन मेन जो प्रीवियस पूछी जाती हैं तो वो इसमें आगे भी पूछे जाएंगे। आगे यहाँ पर थोड़ी सी जनरल साइंस भी इंक्लूड करी गई है, साथ में जो कंट्रीज़ कैपिटल वो टॉपिक इंक्लूड है, मीन्स ये भी एक तरह का इंटरनेशनल अवेयरनेस का टॉपिक है। Current affairs, current affairs mostly जैसे ये मेंशन किया गया है कि करंट और प्रीवियस ईयर, तो एक ईयर वन ईयर आपको पूरा इसमें करना पड़ेगा, तो ये भी मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट इसमें रहेगा। साथ में इंपॉर्टेंट डेट्स, डेट कौन से रहते हैं, एब्रीविएशंस, ठीक है, साथ में अवार्ड कौन कौन से, स्पोर्ट्स पार्ट कौन सा है, culture of Himachal Pradesh, geography, तो ये हिमाचल का भी पार्ट इंक्लूड किया गया। अगर 20 मार्क्स का आपका टॉपिक है, इसमें मार्क्स डिवाइड हैं, तो 5 से 7 क्वेश्चन आपको एच पी जी के से यहाँ से बन सकते हैं, ठीक है। साथ में जो हिमाचल प्रदेश की जो गवर्नमेंट की करंट की स्कीम्स हैं, ठीक है, ज़्यादातर क्वेश्चन बनते हैं करंट की स्कीम से, तो यहाँ से भी 2 से तीन, तीन क्वेश्चन आने के चांसेस हो जाते हैं। तो आप यहाँ पे देख लें कि किस तरीके से ये सारा सिलेबस डिवाइड किया गया है। पुलिस कांस्टेबल के एग्ज़ाम के लिए जो हमारा ऑनलाइन क्लासेस का बैच है वो 25 नवंबर से शुरू हो रहा है। आप पूरी डिटेल आप यहाँ पे नोट डाउन कर सकते हैं। इसमें आपको क्या-क्या मिलेगा, तो इसमें आपको लाइव क्लासेस, लाइव क्लासेस का रिकॉर्डेड एक्सेस वो भी इंक्लूड रहेगा। साथ में हर वीक आपके मॉक टेस्ट होंगे और नोट्स भी इसमें इंक्लूड होंगे। अगर आप लाइव क्लासेस नहीं लगाना चाहते हैं तब भी नोट्स जब वो अवेलेबल हैं। लाइव, लाइव जो क्लासेस होंगी डेली आपको यहाँ पर थ्री आवर का शेड्यूल मिलेगा। थ्री आवर का शेड्यूल में आपकी पूरी क्लासेस रहेंगी और लाइव के साथ रिकॉर्डेड का भी आप, आपको ऑप्शन मिलेगा। मीन्स कि आप कभी भी जो क्लास अगर लाइव नहीं लगा रहे हैं तो बाद में नोट डाउन कर सकते हैं। हर सैटरडे को आपके जो इसमें मॉक टेस्ट होंगे, तो मॉक टेस्ट हर सैटरडे को आपको इसमें मिलेंगे। प्रॉपर पैटर्न में जो है ये टेस्ट होंगे, जो पब्लिक सर्विस कमीशन का पैटर्न है उसी पैटर्न में आपको जो है ये टेस्ट मिलेंगे। नेगेटिव मार्किंग भी इंक्लूड होगी, जैसे एग्जाम में नेगेटिव मार्किंग है तो वो भी इसमें इंक्लूड रहेगी और आप अपनी जो परफॉर्मेंस है वो भी बाकी स्टूडेंट्स के अकॉर्डिंग इसमें देख पाएंगे। तो live recorded mock test, notes सब इसमें इंक्लूड होंगे, ठीक है। तो जो भी स्टूडेंट्स हमारे साथ तैयारी करना चाहते हैं तो बेल आपको क्लासेस ये मिलेंगी, नॉमिनल चार्जेस रहेंगे दोनों ही कोर्सेज में। और 25 नवंबर से जो हमारी क्लासेस जो इसमें शुरू होंगी, मेल फीमेल दोनों ही जो इसमें डिटेल ले सकते हैं। आप सिंपली ये जो नंबर मेंशन किया गया इसके थ्रू आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, आपको सारी डिटेल जो है वो व्हाट्सएप के थ्रू मिल जाएंगी। बाकी जो भी सिलेबस आपको बताया गया है आप उसको पार्ट वाइज तरीके से तैयार करें, आपका पूरा सिलेबस जो ये कवर हो जाएगा। आई होप आपको ये जो इन्फॉर्मेशन है ये पसंद आई होगी। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।